एक बार फिर से मेरे niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। ये देखते हैं शिक्षकों के लिए एक बड़ी खुशखबरी। आपको बता दें कि niyojit शिक्षकों को राजकर्मी के दर्जे को लेकर आपको Date हो गया Fix. कब तक niyojit शिक्षक राजकर्मी बन जाएंगे, पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। आपको बता दें कि niyojit शिक्षकों को rajyakarmi का darja देने को लेकर अधिसूचना हो चुका है जारी। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख रहे हैं, बिहार सरकार शिक्षा विभाग के द्वारा यह अधिसूचना जारी किया गया है। बिहार विद्यालय विशेष शिक्षक नियमावली 2023 के नियम 12 में बिहार राज्य शैक्षणिक संस्थागत शिक्षक और कर्मचारी नियमावली 2020 के तहत गठित जिला राज्य अपीलीय प्राधिकार लंबित वादों मामलों का इस नियमावली के प्रवृत्त होने की तिथि से 6 माह के अंदर, जैसा कि आपको बता दें कि 26 दिसंबर को आपको कैबिनेट की इस पर फाइनली मोहर लग चुकी है विशेष शिक्षक नियमावली 2023 पर। तो इससे 6 माह कह रहा है, तो यानी आपको बता दें कि 6 माह आपको जून में पुर जाएगा। तो जून में आपको फाइनली कह रहा है कि niyojit शिक्षकों को राजकर्मी बना दिया जाएगा। लेकिन राजकर्मी बनाने पर आपको कितना मिलेगा वेतन, यह भी आपको बता दें, कम से कम आपका 50,000 रुपया वेतन होगा, क्योंकि इसके लिए भी आज इसका बेसिक सैलरी क्या होगा इसका लिस्ट जारी हो चुका है। इससे पहले आपको बता दें कि बीपीएससी से आपको शिक्षक हैं उनका बेसिक का आपको 25,000 रखा गया है, सिक्स टू एट के लिए 28,000 और नाइन टेंथ के लिए 31,000 और वहीं एलेवेंथ ट्वेल्थ के लिए 32,000 बेसिक रखा गया है। इसी के आधार पर niyojit शिक्षकों को भी अब बेसिक होगा, जो niyojit शिक्षक हैं उनका होगा 30,750 रुपया और वहीं आपको 34,440 होगा जो स्नातक में है, और उसके बाद 31,000 कुछ रुपया आपको होगा जो नाइन्थ टेंथ के शिक्षक होंगे। इसके लेकर आपको सूचना भी जारी हो चुका है। तो इस तरह आप देख रहे हैं कि 6 माह के अंदर आपको राजकर्मी बनाने को लेकर यह अधिसूचना जारी हुआ है। लेकिन आपको बता दें कि फरवरी में आपको एग्जाम है तो एग्जाम में बोर्ड व्यस्त रहेगा और उसके बाद आपको बता दें कि चुनाव की प्रक्रिया चालू हो जाएगी। तो हो सकता है कि सक्षमता परीक्षा से आपको मुक्ति भी मिल सकती। बिना सक्षमता परीक्षा के आधार पर ही आपको राजकर्मी बनाया जा सकता है, क्योंकि इसकी अभी पुष्टि नहीं हो पाई है। तो इस तरह नियोजित शिक्षकों के लिए यह एक बड़ी अपडेट है। आपको बता दें जो अधिसूचना जारी हुआ है उसका भी मैं आपको फोटो दिखा दे रहा हूँ। देखिए यहाँ पर आप देख रहे हैं कि नियोजित शिक्षकों को फिटमैन मैट्रिक्स के हिसाब से अब मिलेगा सैलरी। इसी के आधार पर नियोजित शिक्षकों को अब सैलरी दिया जाएगा। तो यहाँ पर आप देख रहे हैं इसको लेकर एक बेसिक सैलरी जारी किया गया है। बेसिक शिक्षकों के लिए तीस हज़ार सात सौ पचास रुपया और वहीं सिक्स टू एट के लिए चौंतीस हज़ार चार सौ चालीस रुपया और नाइन्थ टेंथ के लिए आपको अड़तीस हज़ार एक सौ तीस रुपया बेसिक रखा गया है नाइन्थ टेंथ के शिक्षकों के लिए। इस पर मैं एक फाइनली वीडियो बनाऊंगा कि नियोजित शिक्षकों का कुल कितना लॉस हो रहा है और कितना फायदा हो रहा है, किसका कितना वेतन बनेगा और किसका कितना एनपीएस कटेगा और एनपीएस में कितना सरकार का अंशदान होगा, पूरी एक कंप्लीट वीडियो बनाऊंगा। उससे पहले आपको एक नया और पुराना गजट भी मैं आपको दिखा दे रहा हूं कि सरकार के द्वारा जो गजट जारी किया गया है उसमें कितना शिक्षकों को लॉस हो रहा है। अब यह देख लीजिए जो मैं स्क्रीन पर दिखा रहा हूं, यह पंद्रह प्रतिशत वृद्धि का गजट है और यह फिटमेंट फैक्टर का गजट है। इसी के अनुसार अब राजकर्मी बनने के बाद वेतन मिलेगा। तो इस पर पूरा कैलकुलेशन हम बताएंगे कि कितना शिक्षकों को लॉस हो रहा है। आपको बता दें कि 2003 में जिनकी बहाली हुई है उनका कम से कम 12 परसेंट का लॉस हो रहा है और कई इंडेक्स का भी मार मारा गया है सरकार के द्वारा इन सभी शिक्षकों पर। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने आने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक और करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का शिक्षा विभाग से लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।